Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में CDP से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे और यह वीडियो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, बुद्धि में शामिल है। तो बुद्धि में क्या शामिल होता है? पहला क्या दिया है, समस्याओं के नवीन या मौलिक उत्तर देने के लिए एक व्यक्ति की क्षमता को हम लोग बुद्धि कहते हैं। गलत। किसी विशेष प्रश्न का एक ही उत्तर देने की योग्यता बुद्धि होती है, गलत है। और दिया है योग्यताओं का समूह जो व्यक्तियों को सिखाने में मदद करता है, बिल्कुल सही। योग्यताओं का समूह जो व्यक्ति को सिखाने में मदद करता है वही हमारी क्या होती है, बुद्धि होती है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। चौथा दिया है देखिए, अनुभव के परिमाण स्वरूप व्यवहार में अस्थायी परिवर्तन नहीं, गलत। अस्थायी परिवर्तन नहीं होता, गलत है। और देखिए बुद्धि जो हमारी होती है, हम लोग बुद्धि से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। तो बुद्धि हमारी जो होती है, थिंकिंग यानी चिंतन हम लोग करते हैं बुद्धि के माध्यम से, और हम लोग जो है इमेजिनेशन, कल्पना करते हैं बुद्धि अगर ये हमारे अंदर होती है तो। और हम लोग जिसके अंदर बुद्धि होती है उसके अंदर क्या होता है, समस्या समाधान की क्षमता होती है जिसके अंदर बुद्धि होता है। और बुद्धि हमारी कैसी होती है, बुद्धि हमारी जो है मल्टी डायमेंशनल होती है, यानी बहुआयामी होती है। और बुद्धि बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया था, ये भी ध्यान में रखना है कि हार्वर्ड गार्डनर साहब ने जो है बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था। ये सब चीज़ें जो है ध्यान में रखना है। क्वेश्चन देखिए क्या है, हावर्ड गार्डनर के बहुप्रतिभा सिद्धांत के अनुसार तार्किक गणितीय बुद्धि वाले एक व्यक्ति की विशेषता क्या हो सकती है? तो कह रहा है क्या हो सकती है। पहला दिया है ध्वनि, ताल और शब्दों के प्रति संवेदनशीलता। तो देखिए जिसके अंदर ध्वनि, ताल और शब्दों के अंदर संवेदनशीलता होती है उसके अंदर कौन सी इंटेलिजेंस होती है, उसके अंदर जो है म्यूजिकल इंटेलिजेंस होती है। तो ऑप्शन नंबर एक गलत हो जाएगा। दूसरा दिया है दृश्य स्थानिक परिवेश को सटीक रूप से ग्रहण करने की योग्यता। जिसके अंदर यह बुद्धि होती है वह उसके अंदर कौन सी, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है अस्थानिक बुद्धि जो है कहा जाता है। तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी गलत है। दूसरा दिया है संगीत में व्यक्तियों की आवाज़ के स्तर, तल, ताल और सौंदर्य गुणों को उत्पन्न करने के लिए प्रशंसा की योग्यता गलत है। चौथा देखिए क्या दिया है, प्रतिरूप को खोजने की एवं तर्क की लंबी श्रृंखला को हल करने की क्षमता और संवेदनशीलता, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाएगा। यानी जिसके अंदर गणितीय तार्किक बुद्धि होती है वो लोग कैसे क्या बनते हैं, वैज्ञानिक बनते हैं, अकाउंटेंट बनते हैं, साइंटिस्ट बनते हैं। ये चीज़ें हम लोग को ध्यान में रखना है। तो उनके अंदर कौन सी होती है, गणितीय बुद्धि यानी तार्किक बुद्धि जो है होती है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए क्या है, बुद्धि लब्धि या आईक्यू की अवधारणा को किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो यानी बुद्धि लब्धि यानी आईक्यू किसने दिया था? तो हमारे स्टर्न ने जो है दिया था, ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी बहुबुद्धि के सिद्धांत की आलोचना है? तो बहुबुद्धि के सिद्धांत की आलोचना क्या है? पहला हमारा क्या दिया है, बहुबुद्धि केवल प्रतिभा है जो संपूर्ण रूप से बुद्धि में मौजूद होती है। बिल्कुल गलत, बहुबुद्धि केवल प्रतिभा है जो संपूर्ण रूप से बुद्धि में मौजूद होती है, यही पहला ही हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और दूसरा क्या दिया है, बहुबुद्धि छात्रों को उनकी प्रवृत्तियों का पता लगाने का अवसर देती है, सही है। यह व्यवहारिक बुद्धि पर जोर देती है, यह भी सही है। यह अनुभविक साक्ष्य को बिल्कुल भी समर्थन नहीं करती, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर ए हमारा जो है क्या हो जाएगा, यह आलोचना हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार वह कारक कौन सा है जो आत्म जागरूकता व्यक्ति होने के लिए जो है सबसे अधिक योगदान देता है? यानी आत्म जागरूकता जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इंट्रापर्सनल कहते हैं। इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस में क्या होता है, इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस में होता है कि जब आदमी खुद के साथ इंटरेक्ट करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, खुद के साथ यानी इंटरेक्ट करे तो उसको हम लोग जो इंट्रापर्सनल बुद्धि कहते हैं। तो यह किसके अंदर होती है, इसमें जो किससे करता है आदमी, खुद से करता है इंटरेक्ट। देखिए दिया संगीत में गलत, आध्यात्मिक, आध्यात्मिक भी नहीं होगा, भाषाई भी नहीं होगा, व्यक्ति के भीतर यानी इसको क्या खुद के साथ इंटरेक्ट करना और उसको हम लोग इंट्रापर्सनल कहते हैं। ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, बहुबुद्धि सिद्धांत के किस क्षेत्र के साथ संवेगात्मक बुद्धि संबंधित हो सकती है? तो संवेगात्मक बुद्धि किससे संबंधित हो सकती है? देखिए संवेगात्मक बुद्धि का मतलब क्या होता है, संवेग का मतलब होता है इमोशनली। तो इमोशनली इंसान कैसे होगा, जब इंसान खुद के बारे में जानेगा, यानी कि जिस बुद्धि में खुद के से क्या होती है, जो बुद्धि इंट्रापर्सनल होती है, यानी कि जब अपने मानसिक मनोदशाओं को जब इंसान जानने लगता है, समझने लगता है, तो हमारी कौन सी बुद्धि होती है, इंट्रापर्सनल होती है, यानी खुद के साथ इंटरेक्ट जब करता है तभी तो इमोशनल को अपने पहचान पाएगा। तो पहला दिया है व्यक्ति के भीतर अंतर्वैयक्तिक बुद्धि, बिल्कुल सही, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि यानी इंट्रापर्सनल बुद्धि, ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। दूसरा क्या दिया देखिए, प्रकृतिवादी बुद्धि। प्रकृतिवादी बुद्धि का मतलब होता है जिसके बारे, जिसको जो है नेचर के बारे में बहुत, जो नेचर के साथ इंटरेक्ट करता हो, जिसको नेचर के बारे में ज़्यादा पता हो। जैसे जो लोग कृषि होते हैं, किसान होते हैं, वो लोग कैसे होते हैं, नेचर के साथ ज़्यादा जुड़े होते हैं, तो उन लोग के अंदर जो है प्रकृतिवादी बुद्धि पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए दृश्य अस्थानिक बुद्धि। दृश्य अस्थानिक बुद्धि का मतलब होता है जिनको स्थानों के बारे में अच्छे से पता हो, उनको जो उनके अंदर अस्थानिक बुद्धि पाई जाती है। अस्तित्वपरक बुद्धि यह नहीं है, तो ऑप्शन नंबर एक हमारा जो है राइट हो जाएगा।
क्वेश्चन देखिए क्या है, स्पीयरमैन की बुद्धि बुद्धि की परिभाषा में जी कारक को संदर्भित करता है। जी कारक देखिए इन्होंने एक जी कारक दिया, स्पीयरमैन जो थे इन्होंने एक जी कारक दिया और एक जो है एस कारक दिया। यानी जी कारक का मतलब होता है जनरल, जनरल बुद्धि जो होती है, जनरल इंटेलिजेंस होती है, और एस कारक का मतलब क्या होता है, स्पेसिफिक इंटेलिजेंस जो होता है। तो जी कारक का पहले कह रहा है अर्थ क्या है, अनुवांशिक बुद्धि नहीं, उत्पादक बुद्धि नहीं, सामान्य बुद्धि यानी जनरल फैक्ट, जनरल इंटेलिजेंस है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भाषाई बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है? तो कौन सा कथन ऐसा है जो भाषायिक बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है? पहला दिया है तर्क और लंबी श्रृंखला को संभालने की क्षमता, नहीं, ये तो कैसी गणितीय बुद्धि हो गई, नहीं है। शब्दों के अर्थ और क्रम और भाषा के विविध उपयोगों के प्रति संवेदनशीलता, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, स्वरमान माधुर्य और स्वयं के प्रति संवेदनशीलता नहीं, दूसरों के बीच ध्यान देने की भेदभाव क्षमता नहीं, ऑप्शन नंबर कौन सा दो राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह किससे प्रभावित है? तो वह किससे प्रभावित है? पहला दिया है कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत से नहीं, गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से, बिल्कुल सही, वह गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से जो है प्रेरित है। देखिए बुद्धि के बारे में और भी चीजें जान लेते हैं। बुद्धि हमारी जो होती है ना, बुद्धि हमारी जो होती है जटिल क्षमताओं का एक सेट होती है, यानी इसको क्या कहते हैं, सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स कैपेबिलिटी कहते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। और बुद्धि हमारी जो होती है परिवर्तनशील होती है, यानी चेंजेबल होती है, हमेशा चेंज होती रहती है। और बुद्धि का संबंध किससे होता है, हमारी हेरिडिटी और इन्वायरमेंट से जो है हमारी बुद्धि का संबंध होता है, ये भी ध्यान में रखना है आपको। क्वेश्चन हमारा क्या है, स्टर्नबर्ग के बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो इसमें जो है स्थैतिक शामिल है, अनुभवात्मक भी शामिल है, प्रासंगिक भी शामिल है, सामाजिक जो है शामिल नहीं है। ऑप्शन नंबर दो हमारा गलत हो जाएगा। पहला क्वेश्चन हमारा देखिए क्या है, निम्नलिखित में से प्रगतिशील शिक्षा की प्राथमिक विशेषता कौन सी है? तो देखिए प्राथमिक जो हमारी प्रगतिशील शिक्षा है इसको जो है जॉन डेवी साहब ने दिया था, ये भी हम लोग को ध्यान में रखना है। और प्रगतिशील शिक्षा कैसी होती है, यह बाल केंद्रित जो है होती है। तो पहला दिया है बार बार पेपर पेंसिल आधारित परीक्षा से अधिगम का आकलन करना गलत, वायु उत्प्रेरकों का बार बार इस्तेमाल करना नहीं, पाठचर्या और आकलन में लचीलापन का होना बहुत जरूरी है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य है। बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है? पहला कह दिया एक शिक्षार्थी के लिए विभिन्न गतिविधि का आयोजन करना, और नहीं होगा बच्चों को उनकी ज़रूरतों रुचियों को संतुष्ट करने के लिए मार्गदर्शन करना। देखिए बाल केंद्रित शिक्षा वही होती है जिसमें क्या होता है, बच्चों की रुचियों का ध्यान रखा जाए और उनके अच्छे से मार्गदर्शन दिया जाए, ये जरूरी होता है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बाल केंद्रित कक्षा का सृजन कैसे किया जा सकता है? तो बाल केंद्रित कक्षा का सृजन कैसे किया जा सकता है? दिया है शिक्षार्थियों को उनके निष्पादन के बारे में समय पर प्रतिपुष्टि देकर, गलत। शिक्षार्थियों में प्रतिपर्सा प्रति प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करके, बिल्कुल नहीं, प्रतिस्पर्धा बिल्कुल नहीं करना है, गलत है। बारंबार परीक्षा लेकर और शिक्षार्थियों को बीच में भय की अवस्था रखकर, बिल्कुल गलत। शिक्षार्थियों को प्रश्न पूछने से हतोत्साहित करके निष्क्रिय कर कर, बिल्कुल गलत है। तो ऑप्शन नंबर देखिए एक क्या दिया है, शिक्षार्थियों को उनके निष्पादन के बारे में समय पर प्रतिपुष्टि देकर, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा, प्रतिपुष्टि देकर यानी फीडबैक देकर जो हम लोग कर सकते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या है, एक बाल केंद्रित कक्षा की विशेषता है। एक बाल केंद्रित कक्षा की विशेषता क्या होती है? पहला दिया है कक्षा के केंद्र में बैठे बच्चे, गलत। शिक्षार्थियों के विभिन्न प्रकार के अधिगम की गतिविधियां, ये हमारा क्या है, ये हमारा जो है बिल्कुल सही है, यही हमारा होगा कि शिक्षार्थियों के विभिन्न प्रकार के अधिगम की गतियां जो है सही होगा। शिक्षार्थियों के द्वारा चुना गया पाठ्यक्रम नहीं, बहुत निष्क्रिय शिक्षक और सक्रिय शिक्षार्थी गलत, ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम बाल केंद्रित शिक्षा के सिद्धांतों के अनुकूल है? तो कौन सा उपागम जो है बाल केंद्रित शिक्षा के आ, आ, के अनुकूल है? तो पहला हमारा दिया है विद्यालयों को हर विद्यार्थी की व्यक्तिगत जरूरतों और रुचियों को महत्व देना चाहिए, बिल्कुल सही कि बच्चों की हर व्यक्तिगत जरूरतों और उनकी रुचियों पर महत्व देना चाहिए, ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। दूसरा क्या दिया है, सभी विद्यार्थियों को शिक्षक द्वारा निर्धारित मानदंड का प्राप्त करना चाहिए, गलत। सिर्फ व्याख्यानों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, नहीं। विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए सिखाने हेतु प्रेरणा प्रदान करनी चाहिए, गलत है। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। हम लोगों को कुछ चीज़ें ध्यान रखना है कि जो हमारी प्रगतिशील शिक्षा होती है ये हमारा जो है सामाजिक अधिगम होता है, ये भी ध्यान में रखना है। और प्रगतिशील शिक्षा जो हमारी होती है ये कैसी होती है, चाइल्ड सेंटर्ड यानी बाल केंद्रित होती है। और प्रगतिशील शिक्षा जो होती है इसमें लचीलापन का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो कुछ चीज़ें ध्यान में रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कौन कौन कह रहा है एक प्रगतिशील कक्षा में शिक्षा के ध्रुव है। तो देखिए भाई प्रगतिशील शिक्षा जो होती है यह जो है शिक्षा त्रिध्रुवी प्रक्रिया होती है, जिसमें कौन इंपॉर्टेंट होता है, देखिए शिक्षार्थी इंपॉर्टेंट होता है और शिक्षक इंपॉर्टेंट होता है और हमारी जो है पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम होता है ये इंपॉर्टेंट होता है। तो पहला क्या दिया है, शिक्षक छात्र और पाठ्यपुस्तकें नहीं, छात्र पाठ्यपुस्तकें स्कूल का बस्ता गलत, स्कूल का बस्ता शिक्षक और छात्र नहीं, कौन सा शिक्षक छात्र और जो है पाठ्यचर्या हमारी होती है एक प्रगतिशील कक्षा के शिक्षा की कक्षा में जो है शिक्षा के ध्रुव होते हैं। ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाएगा, यानी कौन सा होना चाहिए, एक टीचर और हमारा छात्र और हमारी जो पाठ्यचर्या इंपॉर्टेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, आज के परिदृश्य में प्रगतिशील प्रगतिशील शिक्षा को लागू करने के लिए किन तकनीकों का अनुसरण किया जाता है?
तो किन तकनीकों का जो है अनुसरण किया जाता है? पहला दिया है स्वतंत्र पाठचर्या समूह, बिल्कुल सही। स्कूलों का समुदाय भी इंपॉर्टेंट है, सहयोगात्मक परिवेश भी इंपॉर्टेंट है, उपयुक्त सभी जो है राइट हो जाएगा। प्रश्न देखिए क्या है, शिक्षार्थी केंद्रित कक्षा में शिक्षक, शिक्षार्थी केंद्रित कक्षा में शिक्षक क्या करता है? पहला दिया है बच्चों को अधिगम सुविधा के लिए एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा, यानी जहां कंपटीशन शुरू हो गया गलत हो जाएगा। व्यक्त करेंगे कि वह अपने छात्रों से क्या करने की उम्मीद करते हैं, बिल्कुल गलत, वह नहीं व्यक्त करेंगे। ऐसे तरीके अपनाएंगे जिससे शिक्षार्थी स्वयं अधिगम के लिए पहल करने को प्रोत्साहित के लिए प्रोत्साहित हो जाए, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। आ, ऐसे तरीके अपनाएंगे जिससे शिक्षार्थी क्या हो, खुद से सीखने के लिए जो है प्रोत्साहित हो। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। चौथा देखिए दिया है मुख्य तथ्यों की व्याख्या करने के लिए व्याख्यान का उपयोग करेंगे, गलत है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट होगा। देखिए क्या है, जॉन डीवी ने जोड़ दिया। जॉन डीवी ने किस पर जोर दिया था? जॉन डेवी ने जो है इन्होंने कहा था शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा, यानी जो चाइल्ड सेंटर्ड होता है एजुकेशन, इस पर इन्होंने सबसे ज़्यादा जोर दिया था। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। शिक्षक केंद्रित टीचर सेंटर नहीं, समावेशी शिक्षा नहीं, विद्यालय शिक्षा नहीं, ऑप्शन नंबर एक राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा बाल केंद्रित शिक्षा से संबंधित नहीं है? तो कौन सा बाल केंद्रित शिक्षा से संबंधित नहीं है? पहला दिया है शिक्षक अधिगम के सुविधादाता के रूप में कार्य करते हैं। और क्या दिया है, शिक्षक प्रश्न उत्तर विधि के माध्यम से पढ़ाते हैं, प्रश्न उत्तर विधि पर गलत। बच्चा अधिगम का केंद्र है, बिल्कुल सही। बच्चा जो है क्या होता है, अधिगम का केंद्र होता है, यानी बाल केंद्रित शिक्षा। देखिए क्या नहीं है कहा है, बाल केंद्रित शिक्षा संबंधित नहीं है, तो बच्चा अधिगम का केंद्र है, ये तो सही हो गया, ये तो है। अधिगम बच्चे के अनुभव पर आधारित है, ये भी है, सही है। और क्या दिया है, शिक्षक अधिगम के सुविधादाता के रूप में कार्य करते हैं, ये भी सही है। और दिया है शिक्षक प्रश्न उत्तर विधि के माध्यम से पढ़ाते हैं, बिल्कुल गलत है। तो दूसरा हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा जो संबंधित नहीं है, ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, समाजीकरण निम्न में से किससे संबंधित है? तो समाजीकरण किससे संबंधित होता है? पहला दिया है रटना से संबंधित है, नहीं। पाठ्य पुस्तकों से संबंधित है, नहीं। संस्कृति और समाज से जो है क्या हमारा समाजीकरण जो है संबंधित है, ऑप्शन नंबर थ्री राइट हो जाएगा। प्रश्न हमारा क्या है, समाजीकरण के प्रतिनिधि निम्नलिखित में से किसमें किसमें जो है सहायता करते हैं? तो किसमें सहायता करते हैं? पहला दिया अनुपालन में, विचलन में, संचार में नहीं, अधिगम में जो है सहायता करते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बच्चों में बच्चों के समूह में सामाजिक अंतःक्रिया को प्रभावित करता है? तो कौन सा कारक जो है सामाजिक अंतःक्रिया को जो है प्रभावित करता है? तो दिया है कौन सी, सामान्य नैतिक मानक, बिल्कुल सही, सामान्य नैतिक मानक जो है ये सामाजिक अंतःक्रिया को जो है प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर एक ही हमारा राइट हो जाएगा। सुरक्षा की इच्छा नहीं करता, मनोबल और प्रेरणा की कमी नहीं करता, सामान्य लक्ष्य की कमी भी नहीं करता। ऑप्शन नंबर एक राइट होगा।
प्रश्न देखिए क्या है, समाजीकरण को जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिससे व्यक्ति सामाजिक व्यवस्थाओं के सिद्धांतों, मूल्यों और प्रतीकों को सीखता है। बिल्कुल सही है। दूसरा है, समाज में भागीदारी चाहे औपचारिक रूप से हो या अनौपचारिक रूप से सामाजिक मानदंडों को मान देने में करने में जो है मदद करती है, ये भी सही है। और ये दोनों सही है और एक जो, जो दो की व्याख्या कर रहा है बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर एक राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक विज्ञापन में एक बच्चे ने देखा कि महिला खाना बना रही है और एक आदमी सोफे पर बैठकर अखबार पढ़ रहा है। विज्ञापन लैंगिक भूमिकाओं को चित्रित कर रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक बच्चे के समाजीकरण को प्रभावित कर रहा है? तो कौन सा कारक बच्चे के समाजीकरण को प्रभावित कर रहा है? परिवार नहीं, विद्यालय नहीं, संचार मीडिया जो है प्रभावित कर रहा है। ऑप्शन नंबर थ्री राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन बच्चे के समाजीकरण का प्राथमिक और निकटस्थ जो हमारा स्रोत होता है? तो बच्चे का समाजीकरण का प्राथमिक स्रोत क्या होता है? प्राथमिक स्रोत उसका जो है परिवार होता है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाएगा, परिवार जो है प्राथमिक स्रोत होता है। देखिए क्या है, समाजीकरण प्रक्रिया को प्रभावित करने के कारकों में शामिल है। तो समाजीकरण की प्रक्रिया को प्रभावित करने के कारकों में कौन सा शामिल है? क्या दिया? अंतः परस्पर क्रिया, बिल्कुल सही। हमारी जो समाजीकरण होती है ये हमारी अंतः परस्पर क्रिया होती है, यानी ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी बच्चों के समाजीकरण की द्वितीयक संस्थाएं हैं? तो बच्चे के समाजीकरण की द्वितीयक संस्थाएं कौन सी हैं? तो परिवार तुम्हारी जो है प्राथमिक संस्था होती है, तो परिवार को छोड़ के बाकी सब कौन सी है? द्वितीयक संस्थाएं हैं, यानी कि दो तीन चार हो जाएगा। तो कौन से ऑप्शन में दो तीन चार, ऑप्शन नंबर थ्री राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, चार वर्ष की रिया को उसके माता पिता से उसने सब्जियां खाने से इनकार करने पर डांट पड़ती है। प्रतीकात्मक खेल खेलते हुए रिया व्यवहार का दोहराव अपनी गुड़िया के साथ करती है। यह व्यवहार क्या दर्शाता है? यह व्यवहार क्या दर्शाता है, यानी वह किससे यह सीखा? इसने वह सीखा अपने परिवार से, अपने माता पिता से सीखा। तो उन्होंने उसने किससे सीखा? प्राथमिक समाजीकरण से सीखा। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के लिए मित्रता का लाभ है? तो कौन सा बच्चों के लिए मित्रता का लाभ है? पहला दिया है, बच्चे मित्रों के साथ स्कूल का ज़्यादा आनंद लेते हैं। बिल्कुल सही है, बच्चे स्कूल के साथ आ, मतलब कि ज़्यादा आनंद लेते हैं, सही है। मित्रता मदद और सत आत्म सत्यापन का एक स्रोत है, यह भी सही है। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा हो जाएगा? एक और दो जो है दोनों राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए क्या है, वृद्धि और विकास किसका संयुक्त उत्पाद है? तो वृद्धि और विकास किसका संयुक्त उत्पाद होता है? वृद्धि और हमारा जो विकास होता है ये हमारी अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का जो है संयुक्त रूप होता है। पहला दिया परिपक्वता और अधिगम का नहीं, अनुवांशिकता और पर्यावरण का बिल्कुल सही, ये हमारा हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का संयुक्त रूप होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृद्धि और विकास जो है कहते हैं। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा। तो देखिए क्या है, अनुपमा ने ग्यारह महीने की उम्र में पहला शब्द बोला, दो साल की उम्र में अपनी गुड़िया के साथ अकेले खेलने लगी। विकास के इन कार्यक्रमों को कहा जाता है। तो विकास के इन कार्यक्रमों को क्या कहा जाता है? तो चरणबद्ध विकास कहा जाता है, नहीं सिखाने का चरण है, नहीं विकास का चरण है, नहीं इसको कहा जाता है विकासात्मक मील का पत्थर जो है कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट होगा। प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में से विकास का कौन सा पहलू शैशवावस्था के दौरान प्रारंभ नहीं होता? तो कौन सा पहलू जो है शैशवावस्था के दौरान प्रारंभ नहीं होता? तो बच्चे के अंदर जो है नैतिक विकास का गुण नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। संवेगात्मक विकास होता है, बिल्कुल सही सही है। सामाजिक विकास भी होता है, भाषा का भी विकास होता है, यह हमारा जो नैतिक विकास का गुण नहीं होता, ऑप्शन नंबर एक राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, रौनक खेल गतिविधियों में अच्छा है, उसके माता-पिता दोनों खिलाड़ी हैं, उसे प्रतिदिन कोचिंग के लिए भेजते हैं और सप्ताहांत पर उसे प्रशिक्षित करते हैं। यह विशिष्टता परिमाण है। यह विशिष्टता किसकी परिमाण है? यानी कि यह जो है उनके माता-पिता से यह गुण जो है उसके अंदर आया है और उसको ऐसा इन्वायरमेंट भी दिया गया है कि जिससे वह क्या है उस खेल में जो है बहुत अच्छा करता है। तो अनुवांशिकता और पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का जो है यह फलस्वरूप है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट होगा। क्वेश्चन देखिए क्या है, शारीरिक विकास के संदर्भ में धारणा का पारिस्थितिक सिद्धांत क्या है? तो धारणा का पारिस्थितिक सिद्धांत क्या है? पहला दिया इस सिद्धांत को पियाजे और बेने ने दिया था, बिल्कुल गलत, पियाजे और बेने ने नहीं दिया था, तो ऑप्शन नंबर एक हमारा गलत हो जाएगा। और दूसरा क्या दिया है, यह विकासशील संवेदी और अवधारणात्मक क्षमताओं को एक कार्यात्मक प्रणाली के अन्योस्रारित भागों के रूप में वर्णित करती है। ऑप्शन नंबर दो हमारा बस जो है राइट होगा, तो केवल दो हमारा सही होगा। क्वेश्चन देखिए क्या है, जो बच्चे बचपन के शुरुआती वर्षों में अपनी आयु के अनुरूप अधिक लंबे होते हैं वे वयस्कता के दौरान भी लंबे होते हैं। इस अवलोकन से विकास का निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत सिद्ध होता है? तो कौन सा सिद्धांत सिद्ध होता है, यानी विकास कैसा होता है, पूर्वानुमेय होता है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा।
प्रश्न देखिए क्या है, एक बच्चा अपना नाम बड़े अक्षरों में लिख सकता है, यदि उसे सीखने का अवसर दिया जाए तो वह संपूर्ण अंग्रेजी वर्णमाला लिख सकता है। इस बच्चे के माध्यम से किस प्रकार के कौशल का प्रतिनिधित्व हो सकता है? तो कौन से कौशल का प्रतिनिधित्व हो सकता है? तो सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल का जो है प्रतिनिधित्व हो सकता है। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। सकल गत्यात्मक कौशल नहीं, समस्या समाधान नहीं, लेखन कौशल नहीं, ऑप्शन नंबर एक राइट होगा। प्रश्न हमारा क्या है, मानव विकास कुछ सिद्धांतों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? तो मानव विकास का सिद्धांत कौन सा नहीं है? तो अनिश्चितता सामान्य से विशिष्ट ये मानव सिद्धांत है, सही है, निरंतरता भी है, क्रमिकता भी है, अनिश्चितता जो है नहीं है। ऑप्शन नंबर दो हमारा गलत हो जाएगा। प्रश्न हमारा क्या है, एक शिशु कितने माह की आयु के दौरान रेंगने लगता है? तो एक शिशु जो है सात से दस माह का जब वो होता है तब वो रेंगने लगता है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट होगा। प्रश्न हमारा क्या है, अधिगम को प्रभावित करने वाला निम्नलिखित में से कौन सा कारक पर्यावरणीय कारक, कारक है? तो अधिगम का को कौन सा कारक जो है पर्यावरणीय कारक है? मनोभाव नहीं, प्रेरणा नहीं, व्यक्तित्व लक्षण नहीं, विद्यालय जो है पर्यावरणीय कारक होता है, ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाएगा।